हे गाइस वेलकम बैक कैसे हो आप लोग? दोस्तों, छोटी सी वीडियो है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे बिटकॉइन के अपडेट को लेकर कि बिटकॉइन में फिलहाल आगे क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। दूसरा बात करेंगे दोस्तों कि एक आर्टिकल काफी तेजी से वायरल हो रहा है कि India is preparing to ban crypto industries, तो इसमें कितनी सच्चाई है? और अगर आप मुझसे पूछोगे कि क्या सच में फिर से इंडिया में क्रिप्टो बैन हो जाएगा, तो मेरा आंसर है बिग नो। अब ये पॉसिबल नहीं है क्रिप्टो को बैन करना है। क्रिप्टो इज बॉर्डरलेस, ये बॉर्डरलेस है और इसको अब जो है ना बैन करना पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। अगर गवर्नमेंट को बैन करना होता ना तो बहुत पहले कर लेता, ये 2022 में क्रिप्टो टैक्स वगैरह लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, पहले ही कर देता। तो गवर्नमेंट के दिमाग में जो है ना जरा सा भी क्रिप्टो बैन को लेकर कुछ भी नहीं चल रहा है, बल्कि रेगुलेट करने के लिए सोच रही है। और ये जो आर्टिकल निकल के आया है ना, ये गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, गवर्नमेंट बॉडी बॉडीज के गवर्नमेंट के किसी भी बॉडीज की तरफ से कोई भी ऐसी स्टेटमेंट नहीं आया है, ना ही कोई मिनिस्टर ऐसी कोई इंटरव्यू में या आरबीआई की तरफ से कोई ऐसा इंटरव्यू में कुछ भी बोला गया हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये केवल आर्टिकल केवल हिंदुस्तान टाइम्स में छापा गया और वो जो है ना अपना ओपिनियन जो है ना बस वहां शेयर किया गया है कि गवर्नमेंट कहीं ऐसा तो नहीं है कि क्रिप्टो को बैन करना चाह रही है, इसलिए ताकि सीबीडीसी को प्रमोट किया जा सके, प्राइवेट डिजिटल करेंसी को बैन करके और सीबीडीसी को प्रमोट करने के लिए क्रिप्टो को बैन कर सकती है गवर्नमेंट। ये केवल ओपिनियन जो है अपना संपादक ने शेयर किया और कुछ भी नहीं है इसमें, और कुछ भी नहीं है। गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई भी स्टेटमेंट नहीं है और ना ही आने वाला है, क्योंकि गवर्नमेंट बिल्कुल सोच नहीं रही है इसको बैन करने के लिए, बल्कि इसको रेगुलेट करने के लिए सोचेगी, ठीक है। तो इसी के लिए सारा ड्राफ्ट पेपर वगैरह अगर कुछ रेडी हो रहा है तो इसी के रिगार्डिंग हो रहा है कि रेगुलेट किया जा सके। एंड दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे मुद्रेक्स एक्सचेंज पे जो अभी दिवाली धमाका कैंपेन चल रहा है और ये 21 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के बिटवीन चलने वाला है। और जो लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट कर चुके हैं, मुद्रेक्स पे फ्यूचर ट्रेडिंग स्टार्ट कर चुके हैं, तो हर दिन लकी ड्रॉ के जरिए एक फ्यूचर ट्रेडर को, फ्यूचर ट्रेडिंग करने वाले ट्रेडर को पिकअप किया जा रहा है और उसको रिवॉर्ड दिया जा रहा है। इसका डिटेल भी आपको मुद्रेक्स एक्सचेंज पे ही मिल जाएगा। और दूसरा कि top ten highest volume generate करने वाले करने वाले जो ट्रेडर है उसको क्या-क्या मिलने वाला है। टॉप वन के वन में जो आएंगे यानी सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम जनरेट करेगा उसको आईफोन 16 प्रो तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके अलावा बाकी सेकेंड थर्ड फोर्थ है जो हाईएस्ट वॉल्यूम जनरेट करेंगे उसको क्या-क्या मिलने वाला है और आप टॉप टेन के लिस्ट में आ रहे हो या नहीं आ रहे हो इसका डिटेल आप चेक कर सकते हो मुद्रेक्स पे। अगर यहाँ जो बैनर आपको दिख रहा है ना मुद्रेक्स दिवाली धमाका कैंपेन का, इस पे क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे इस पेज पे ही आपको दिख जाएगा। सबसे पहले आप जाओगे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको दिखेगा कि ट्वेंटी फर्स्ट को जो रैंडमली यानी कहेंगे लकी ड्रॉ के जरिए जिस ट्रेडर को चूज किया गया है, सेलेक्ट किया गया है, वो है विक्रम जयंत, जिसको ब्लू मैसेंजर मैसेंजर बैग मिला है, ठीक है ना, इन्होंने जीता है। और 22 अक्टूबर को वैभव पटेल को मिला है यूनिवर्सल मैग्नेटिक चार्जर उनको मिला है, ठीक है।
अब नीचे आओगे तो नीचे यहाँ पर आप देखोगे ये कैंपेन में जो हाईएस्ट वॉल्यूम जनरेट किया ना टॉप टेन लोग, उनका नाम यहाँ पर फिलहाल आ रहा है। देखेंगे टॉप वन में आ रहा है सेरेथिया दीप कुमार, ठीक है, जो लगभग में दो मिलियन डॉलर से ज्यादा का वॉल्यूम जनरेट कर चुके हैं। तो अभी टॉप वन पे है। अब ये 10 दिन यानी 30 अक्टूबर तो 30 अक्टूबर को फाइनल डिसाइड होगा कि यही टॉप वन पे है या कोई इनको वेट कर दिया, ठीक है। अभी फिलहाल टॉप वन पे है, अगर यही टॉप वन पे रहेंगे तो इनको मिल जाएगा आईफोन 16 प्रो। इसके बाद सेकंड नंबर पे आ रहे हैं ध्रुव बबरिबल, जो वन मिलियन से ज्यादा वॉल्यूम जनरेट कर चुके हैं और इनको आईपैड यहाँ पर मिलने वाला है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि टॉप टेन में आप आ रहे हो या नहीं आ रहे, नहीं आ रहे, यानी आपका volume one lakh one lakh dollar से भी कम जनरेट है। तो आप ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करके इस लिस्ट में आप आ सकते हो। और जो लोग ऑलरेडी टॉप टेन के लिस्ट में हो वो आ ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करके नंबर वन तक भी जा सकते हो, ठीक है। अब चलो बात करते हैं स्क्रीन पे बीटीसी के बारे में। तो दोस्तों आ चुके हैं स्क्रीन पे, ये बीटीसी का चार्ट ओपन है फोर आवर के टाइम फ्रेम पे और करंट में प्राइस चल रहा है बीटीसी का sixty six thousand eight hundred dollar. और आप देखोगे ये वाला जो चार्ट है ना, मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था टेलीग्राम पे। यहाँ आप देखोगे ये चार्ट मैंने शेयर किया था। यहाँ पर इसमें आप देखोगे ये सपोर्ट एरिया था जिसके बारे में मैंने इसके पहले वाले वीडियो में डिस्कस किया था कि अगर बीटीसी रिटेस्ट करता है 69 से रिटेस्ट करके यहाँ सपोर्ट बना लिया तो मार्केट रैली करेगा, जबरदस्त रैली करेगा, ठीक है। और यहाँ सपोर्ट कैसे पता चलेगा, कोई रिवर्सल कैंडल बने। ये स्क्रीनशॉट जब मैंने शेयर किया था, प्राइस आपको दिख रहा है कि सपोर्ट एरिया को ब्रेक करके नीचे आ चुका था और अगर इसकी क्लोजिंग नीचे हो जाता तो फिर नेक्स्ट सपोर्ट इस जोन पे और दूसरा सपोर्ट इस जोन पे आपको देखने को मिलता। लेकिन एन मौके पे देखेंगे लास्ट टाइम में बीटीसी जो है इस एरिया को जो ब्रेक कर रहा था, ब्रेक करता हुआ दिख रहा था, वापस इसको पूरी तरीके से स्वीप कर लिया और यहाँ फाइनली क्लोजिंग जो है जोन के ऊपर ही दिया है। यानी एक reversal candle, strong reversal candle यहाँ फॉर्म किया है। स्ट्रॉन्ग रिवर्सल कैंडल बनाने का मतलब है कि मार्केट अब यहाँ से रिवर्स होगा, पंप करेगा, ठीक है। अभी आपको दिख रहा है रिवर्सल कैंडल यहाँ पर बना, स्ट्रॉन्ग रिवर्सल कैंडल, जिसके वजह से दो ग्रीन कैंडल बने। और अभी जो आपको दिख रहा है ना, दो कैंडल यहाँ पर बना, एक कैंडल क्लोज हो चुका है, दूसरा रनिंग में है। और ये इंडिकेट क्या कर रहा है कि अभी हार्डली से हार्डली जो है ना अभी बीटीसी आएगा ये इसी जोन को वापस रिटेस्ट करने के लिए। तो जिसकी एंट्री नहीं चल रही बीटीसी में तो दोबारा अभी यहाँ पर प्लान कर सकते हो। जिनकी नहीं चल रही है, जिनका चल रहा है वो अभी होल्ड करके रखेंगे, ठीक है। जिनका नहीं चल रहा है वो यहाँ पर एंट्री प्लान कर सकते हो। Sixty six thousand two hundred three hundred dollar के आसपास आए, यानी इस जोन को टच करे तो आप लॉन्ग में एंट्री बना सकते हो, ठीक है। ये मैं प्लान कर रहा हूँ, इसमें मेरा तो ट्रेड ऑलरेडी चल रहा है, एक और नया ट्रेड प्लान करेंगे जब ये सिक्सटी सिक्स थाउजेंड डॉलर को हिट करेगा तो यहाँ से एक नया ट्रेड प्लान करेंगे और इसके बाद इसके अंदर रैली देख, देखने को मिल सकता है। तो जो लोग यहाँ पर ट्रेड प्लान करोगे ना वो एसएल या तो इसके नीचे या फिर इसके नी, इसके नीचे रखना ज्यादा सेफ रहेगा, यानी करीब करीब sixty four thousand seven hundred fifty dollar, sixty four thousand seven hundred fifty dollar का एसएल रख के आप इसको होल्ड कर सकते हो, एक लंबा पंप कर सकता है। अभी अभी पॉसिबिलिटी है इसमें पंप आने के, ठीक है।
ये पंप आने की है, तो एसएल यहीं रखेंगे। और जिनको ट्रेड को होल्ड करते हैं, जो लोग भी ट्रेड होल्ड करते हो ना, तो इन केस अगर ये नीचे आ गया तो उस केस में जो लोग ट्रेड होल्ड करते हैं, एवरेज करते हैं, तो उनके लिए नेक्स्ट एंट्री कहाँ होगा वो भी मैं बता देता हूँ कि अगर सपोज मान लेते हैं कि ये गिर गया, ऊपर पंप नहीं गया, तो उस केस में हम लोग एंट्री जो है एवरेज अगर जिनको करना है उनके लिए, जिनको एवरेज नहीं करना है हार्डली आपको यहाँ एग्जिट कर जाना है, sixty four thousand seven hundred fifty dollar पे एग्जिट कर जाना है। जिनको एवरेज करना है इस लेवल पे एवरेज करेंगे। और ये जोन जोन है 61,200 डॉलर से लेकर 59,000 डॉलर का एरिया है, इसी के बिटवीन में आपको एवरेज करना है। इस सपोर्ट पे एवरेज नहीं करना है। जिनका ट्रेड यहाँ ओपन हो रहा है तो यहाँ कोई भी एंट्री नहीं करेंगे, ठीक है। ये वाला एरिया पे नहीं करना है, सेकंड वाले एरिया पे करना है। क्लियर है पॉइंट। तो बीटीसी में दोस्तों अभी फिलहाल सेंटिमेंट इसका ये है कि यहाँ से रैली कर सकता है, ऊपर जा सकता है और यहाँ सपोर्ट फॉर्म कर चुका है, ये कैंडल इंडिकेट कर रहा है, तो ऊपर ही जाने की ओवरऑल पॉसिबिलिटी है। तो ये छोटी सी अपडेट था बीटीसी में। अब इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे टेलीग्राम पे, आप देखोगे तो टेलीग्राम को जो लोग ज्वाइन नहीं कर रखे हो ना तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि देखोगे कि कई सारे अपडेट वगैरह यहीं शेयर करते रहते हैं, जो भी न्यूज़ आ रहा है क्रिप्टो से रिगार्डिंग यहीं शेयर करते हैं, कॉइन का एनालिसिस होता है। और इसके साथ साथ आप देखोगे कुछ स्क्रीनशॉट आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर, ये सारे स्क्रीनशॉट प्रीमियम ग्रुप का है जहां पर लोग प्रॉफिट बना रहे हैं हमारे साथ प्रीमियम ज्वाइन करके। रियून में 69%, इसके साथ देखेंगे जेटके में 54%, इसके अलावा यहाँ आरएसआर में 66% लोग प्रॉफिट यहाँ बना रहे हैं हमारे साथ जुड़कर, ठीक है। और ये देखोगे ये प्रीमियम मेंबर्स के जो ग्रुप हैं वो लोग भी प्रॉफिट बना रहे हैं 100% हाई लेवरेज का यूज करके 62% का, फिर यहाँ 141% का हाई लेवरेज के साथ बना रहे हैं, जो जैसा लेवरेज यूज करेगा वैसा ही प्रॉफिट बनाएगा। आज के आज देखेंगे तो इंजन में 36% और आरएसआर में 66%, जेटके में 54% का प्रॉफिट यहाँ पर बना है ये तीन कॉइन में, ठीक है। और इसके अलावा कई सारे अभी ट्रेड है, सिग्नल दिए गए हैं जिससे जैसे ही उसका टारगेट हिट होगा उसका अपडेट कर दिया जाएगा यहाँ पर भी। तो यहाँ मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप लोग फ्यूचर ट्रेडिंग करते हो और आपने बहुत सारे लोगों का प्रीमियम लिया है बट आप सेटिस्फाइड नहीं हो, तो अगर आप हमारे प्रीमियम को ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हैं। ये आईडी दिया गया है, इस पे आप मैसेज करेंगे, डिटेल्स शेयर कर दिया जाएगा अगर आप मैसेज करोगे, ठीक है। यहाँ पर कहेंगे एक बार आप ट्राई करो और डिसिप्लिन वे में आप यहाँ पर ट्रेड करना, जो भी सिग्नल मिल रहा है केवल उसको ट्रेड करना, जहां पर टारगेट है वहां एग्जिट करना, ठीक है। जो भी इंस्ट्रक्शन है अगर उसको आप फॉलो करोगे तो यहाँ पर आप डिसिप्लिन में वे में ट्रेडिंग करके आप यहाँ प्रॉफिट बना सकते हो। अगर आप सोचोगे कि आप कभी किसी सिग्नल को ट्रेड किया, कभी आ, किसी को छोड़ दिया, ऐसे करोगे तो आप प्रॉफिट डिसाइड नहीं कर पाओगे कि प्रॉफिट हुआ है कि नहीं हुआ है।
जितने सिग्नल मिलेंगे सारे को ट्रेड करना पड़ेगा। मान लो किसी लगातार दो में स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो अगले ट्रेड ऐसा नहीं करना, बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि अगले ट्रेड को क्या करते हैं ना, वो ट्रेड नहीं करना, अगले सिग्नल को ट्रेड नहीं करेंगे, वो कुछ दिन बैठ जाते हैं। और अगला दो फिर उसके बाद देखोगे तीन चार चार पांच लगातार जब प्रॉफिट दिखता है ना, तब फिर वो ट्रेड करना स्टार्ट करता है। और फिर मान लो कि चार पांच के बाद अगर फिर से स्टॉप लॉस लग गया तो फिर वो रुक जाएगा। तो ऐसे ट्रेड नहीं करना है, जितने सिग्नल है पूरे सिग्नल को आप ट्रेड करो एक महीने तक, उसके बाद आप देखो कि रिजल्ट क्या है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो इस आईडी पे मैसेज करेंगे। तो चलो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।